छट पूजा में जरूर ध्यान रखे इन बातों का, ना करी ये गलतियां। नहाई खाय के छट पूजा का आरंब हो जाता है। इस साल छट का पर उननीस नवंबर को मनाया जाएंगा। छट पूजा में भगवान सूर्य और छटी मैया की पूजा की जाती है। मान्यता है की छटी मैया बहुत उदार मानी जाती हैं और यह अपने भगतों पर जल्दी प्रसन हो जाती हैं लेकिन पूजा के समय कोई भी गलती से नाराज भी हो जाती हैं। इसलिए छट पर्व में तैयारियों के बीच कुछ चीजों का खास ख्याल रखना चाहिए। एक, छट पूजा में छटी मैया को चड़ाने वाली कोई भी चीज जुठलई और खंडित नहीं होनी चाहिए। अगर पेडूं पर लगे फल फूज को भी पशु पक्षी ने जुठलाया है तो उसको भी माता को अर्पित ना करें। फल फूल हमेशा साफ सुथरे और शुधा होने चाहिए। इसे खरीदते समय भी साफ सफाई का खास ध्यान रखें। 2. छट पूजा के प्रसाद को कोई और नहीं बना सकता, इसको केवल व्रत रखने वाले ही बनाते हैं। ऐसे में छट करते समय इन बातों का खास ख्याल रखना चाहिए। 3. चार दिन चलने वाले इस महापर्व में जो भी व्रत करता है और उसके परिजन को तामसिक भोजन जैसे लहसुन प्यास तक के सेवन करने से बचना चाहिए। और इस व्रत की शुधता तक का ध्यान रखना चाहिए। परिवार को लोगों को भी व्रत के दोरान इन चीजों का सेवन करने से बचना चाहिए। 4. आपको बता दे की जो भी छट का व्रत रखता है उसे छट के सभी नियमों का खास पालन करना चाहिए। चट पूजा का व्रत करने वाले व्यक्ती को बैट, गदगा या पलंग पर नहीं सोना चाहिए। चार दिन तक व्रत करने वाला व्यक्ती को भूमी पर आसन बिच्छा कर ही सोने का नियम है। 5. छट के दोरान हो रही पूजा में नारियल चड़ाने का विशेश महत्व होता है। नारियल के साथ साथ गन्ने के बिना भी इस पूजा को अधूरा माना जाता है। कहा जाता है कि छट महापर्व की पूजा इन दोनों चीजों को बिना अधूरी होती है। 6. छट पूजा के पर्व पर सूरज को अर्ग्य देते वक्त किसी भी तरह के शीशे या स्टील के बर्तन का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए. सूरज को अर्ग्य दिया बिना ये पर्व अधूरा माना जाता है. 7. छट पूजा के दौरान सामगरी का विशेश तौर पर ख्याल रखें. इस पूजा के दौरान सिंदूर, कुमकुम, आलता, महंदी, पीतल का सूप, शक्करंकादी, नारियल, एक, शहद, पान, सुपारी, लोंग और इलाइची जैसे सामगरी का जरूर इस्तिमाल करें. 8. भगवान सूर्य और छटी माता की पूजा से पहले प्रसाद या भोग ग्रहन ना करें. इससे वरत खंडित हो जाएगा. 9. बिना स्नान किये पूजा के लिए बनाई गई किसी भी वस्तू को हाथ न लगाएं. इससे उसकी शुधता भंध हो जाएगी. 10. छट पूजा के दौरान कभी भी पुरानी टोकरी का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए. यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और चानल को सब्सक्राइब करें. वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद.